में राहूल बाबा नाम के यान को सोनिया जी 20 बार लॉंच कर चुकी है मगर लॉंचिंग इनकी सभल नहीं हूँ और आज 20 भी बार फीर से अमेटी से भाग कर द्राइबरेली में पर्चा डाला अरे राहूल बाबा नाम के यान को सोनिया जी 20 बार लॉंच कर चुकी है मगर लॉंचिंग इनकी सभल नहीं हुए और आज 20 भी बार फीर से अमेटी से भाग कर राइबरेली में पर्चा डाला अरे राहूल बाबा मैं यहां से राइबरेली का परिणाम बता देता हूँ भारतिय जन्ता पार्टी के प्रत्यासी दिनेश प्रताप सिंग के सामने आप राइबरेली से प्रचंड बहुमत से हारने जा रहे हैं मेरी बाद लिख कर रहे हैं भाई और बेनो एक कॉंग्रेस पार्टी देश को एक नहीं रख सकते एक कॉंग्रेस पार्टी देश को सुरक्सीत नहीं रख सकते मोदी जी ने दस साल में करोडों गरीबों को घर का घर दिया घर में बिडली दी नल से पानी दिया पांच किलो प्रती व्यक्ती फ्री ओप कोश्ट अनाद दिया माताओं बेनों को सोचा लए दिया और सबसे बड़ी बात चिकोली वालों बताना सभी का कोरोना का टिका लगा है या नहीं लगा है भई जरा हाथ उपर करो को कोरोना का टिका लगा है दोनों लगा है ना चार आना भी देना पड़ा है क्या मोदी जी ने 130 करोड लोगों को कोफी पिला कर मुप्त में टिका लगा कर देश को कोरोना से सुरक्सीत करने का काम हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने किया है अरे राहूल बाबा उस वक्त कहते थे कि कोरोना का टिका मत लगाओ यह तो मोधी टिका है अच्छा है चिकोडी वाले उनकी सुनते नहीं है सब ने लगा दिया फिर रात को राहूल बाबा भी अंधिरे में अपनी बेहन को लेकर ठीका लगा आए राहूल बाबा सर्म करो सर्म करो कोरोना जैसी महामारी में भी आप रात दिती करते हूं भाई और बेनों एक और बारा लाग करोड के गपले गोटाले ब्रस्टा चार करने वाली कॉंग्रेस पार्टी है और दूसरी और तेईस साल से मुख्यमंत्री और प्रदान मंत्री रहने के बावजोद एक भी आरोब जिस पर नहीं लगा ऐसे नरेंद्र मोधी हैं एक और तीन महिने में एक वार फोरेन वेकेशन करने वाले राहूल बाबा है दूसरी और तेईस साल से दिपावली के दिन भी छुटी लिये बगर देश के जवानों के साथ मिठाई खाने वाला नरेंद्र मोधी है